नमस्कार, आज हम कक्षा छः की संस्कृत का चौथा पाठ पढ़ेंगे। इसका नाम है क्रीड़ा स्पर्धा। इसमें क्रीड़ा का अर्थ है खेल और स्पर्धा का अर्थ है प्रतियोगिताएं। तो पाठ का अर्थ हुआ खेल प्रतियोगिताएं। पाठ शुरू करने से पहले हम इसके शब्दार्थ को अच्छे से याद कर लेंगे ताकि इसके कठिन शब्दों का पता चल जाए और हमें पाठ अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए पाठ शुरू करते हैं। इनमें कुछ नाम दिए गए हैं और उन नामों के सामने कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं। इसका अर्थ है कि इस नाम वाला व्यक्ति सामने वाली बातें बोल रहा है। इसमें सबसे पहले हुमा बोलती है, यूयम कुत्र गच्छथ। यूयम अर्थात तुम सभी, कुत्र अर्थात कहाँ और गच्छथ जा रहे हो। यूयम कुत्र गच्छथ, तुम सभी कहाँ जा रहे हो। इंद्रः यानी इंद्र बोलता है, वयम विद्यालयम गच्छामः। वयम अर्थात हम सभी, विद्यालयम अर्थात विद्यालय और गच्छामः अर्थात जा रहे हैं। तो इसका अर्थ हुआ हम सभी विद्यालय जा रहे हैं। इसके बाद फेकनः अर्थात फेकन कहता है, तत्र क्रीड़ा स्पर्धाः सन्ति। वहाँ क्रीड़ा स्पर्धा अर्थात वहाँ खेल प्रतियोगिताएं हो रही हैं। वयम खेलिष्यामः, हम सभी खेलेंगे। रामचरणः अर्थात रामचरण कहता है, किम स्पर्धाः केवलं बालकेभ्यः एव सन्ति। क्या स्पर्धा अर्थात प्रतियोगिता, क्या प्रतियोगिता केवल बालकेभ्यः केवल लड़कों की ही है? अर्थात जो प्रतियोगिताएं चल रही हैं वो क्या केवल लड़कों के लिए ही हैं? इसके जवाब में प्रसन्ना कहती है, नहीं, बालिकाः अपि खेलिष्यन्ति, नहीं लड़कियां भी खेलेंगी। रामचरणः इसके बाद रामचरण फिर पूछता है, किम यूयम सर्वे एकस्मिन् दले स्थ। क्या तुम सभी एक ही दल में अर्थात एक ही टीम में हो, अथवा पृथक पृथक दले या फिर अलग अलग टीम में। इसके उत्तर में फिर से प्रसन्ना कहती है, तत्र बालिकाः बालकाः च मिलित्वा खेलिष्यन्ति, अर्थात वहाँ पर लड़के और लड़कियाँ सब मिलकर खेलेंगे। इसके बाद फेकन कहता है, आम। आम का अर्थ है हाँ। बैडमिंटन क्रीड़ायाम मम सहभागिनी जूली अस्ति, अर्थात बैडमिंटन के खेल में मेरी सहभागी अर्थात मेरी साथी जूली है।
प्रसन्ना कहती है, एतद अतिरिक्तम कबड्डी, नियुद्धम, क्रिकेटम, पादकंदुकम, हस्तकंदुकम, चतुरंगः इत्यादयः स्पर्धाः भविष्यन्ति। अर्थात इसके अतिरिक्त कबड्डी, नियुद्धम अर्थात जूडो, कराटे, क्रिकेटम अर्थात क्रिकेट, पादकंदुकम इसका अर्थ है फुटबॉल, हस्तकंदुकम अर्थात वॉलीबॉल और चतुरंगः चतुरंगः अर्थात शतरंज इत्यादयः स्पर्धाः भविष्यन्ति, इत्यादि प्रतियोगिताएं वहाँ होंगी। इसके बाद इंदर अपना प्रश्न पूछता है, हुमे, हे हुमा, किम त्वं न क्रीडसि, क्या तुम नहीं खेल रही हो? तव भगिनी तो मम पक्षे क्रीडति। तव भगिनी अर्थात तुम्हारी बहन, तुम्हारी बहन तो मेरे पक्ष में खेल रही है। इसके उत्तर में हुमा कहती है, नहीं, मह्यम चलचित्रम रोचते। नहीं, मुझे तो चलचित्रम अर्थात सिनेमा ज़्यादा अच्छा लगता है। परम अत्र अहम दर्शक रूपेण स्थास्यामि, परंतु यहाँ पर मैं दर्शक रूप में अर्थात ऑडियंस के रूप में यहीं पर रहूँगी। इसके बाद फेकन कहता है, अहो पूरनः कुत्र अस्ति, अरे पूरन कहाँ है? किं स कस्यामपि स्पर्धायां प्रतिभागी नास्ति, क्या वह किसी भी प्रतियोगिता में हिस्सा नहीं ले रहा है? रामचरण कहता है, स द्रष्टुम न शक्नोति, वह देख नहीं सकता है, अर्थात पूरन देख नहीं सकता है। तस्मै अस्माकं विद्यालये पठनाय तो विशेष व्यवस्था वर्तते, उसके लिए हमारे विद्यालय में पढ़ने के लिए तो विशेष व्यवस्था है, परम क्रीड़ा ये प्रबंधः नास्ति, परंतु उसके खेलने के लिए कोई प्रबंध नहीं है। हुमा कहती है, अयम कथमपि न न्यायसंगतः, अर्थात ये तो किसी भी प्रकार से उचित नहीं है। न्यायसंगत अर्थात उचित। पूरनः सक्षमः, पूरन सक्षम है अर्थात वो कार्य कर सकता है। परम प्रबंधस्य अभावात् क्रीडितुं न शक्नोति, परंतु प्रबंध के अभाव के कारण, प्रबंध की कमी के कारण वो खेल नहीं सकता है। इंद्र कहता है, अस्माकं तादृशानि अनेकानि मित्राणि सन्ति। अस्माकं अर्थात हमारे और तादृशानि अर्थात उसके जैसे, अर्थात पूरन के जैसे हमारे कई मित्र हैं। वस्तुतः तानि अन्यथा समर्थानि, परंतु वो दूसरे तरीकों से योग्य हैं। दूसरे तरीकों से योग्य ये शब्द विकलांग व्यक्तियों के लिए प्रयोग किया जाता है जो भिन्न तरीके से योग्य हैं।
अंत में फेकन कहता है, अतः वयं सर्वे प्राचार्यं मिलामः, इसलिए हम सभी को प्रधानाचार्य से मिलना चाहिए। तम कथयामः, उन्हें इस बारे में बताना चाहिए। शीघ्रमेव तेषां कृते व्यवस्था भविष्यति, और शीघ्र ही उन सभी के लिए, अर्थात जो भिन्न तरीके से योग्य हैं, जो पूरन जैसे हमारे मित्र हैं, उनके लिए जल्द ही खेल की व्यवस्था हो जाएगी। तो ये था हमारा कक्षा छः की संस्कृत का चौथा पाठ, क्रीड़ा स्पर्धा। आशा है आपको ये पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।